Hey everyone, this is Singh, welcome back to Infinity Lectures. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं National Institute of Mental Health and Neuro Sciences के nursing officer पोस्ट के बारे में। जी हाँ, इसकी नोटिफिकेशन आई हुई है, nursing officer की वैकेंसी आई हुई है। 161 टोटल पोस्ट है और कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं एससी के लिए 26, एसटी के लिए 10, ओबीसी के लिए 39, यूआर के लिए 70 एंड ईडब्ल्यूएस के लिए 16। ये पोस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन है। 4% का रिजर्वेशन रहेगा पीडब्ल्यूडी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए। सो, ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसके लिए सारे स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं जिन लोगों ने भी nursing कोर्स किया हुआ है। साथ ही साथ फुल क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। nursing officer की जो पोस्ट है लेवल 7 की होती है। एज पर सेवन CPC पे मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग आपका जो लेवल 7 है यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी थाउजेंड आपको सैलरी मिल जाता है एज अ फ्रेशर। सो ये डिपेंड करता है uh, कौन सा सिटी है। निमहंस बेंगलुरु में है और ये आप चेक कर सकते हैं ये कौन सा सिटी में आता है और उसके अकॉर्डिंग आपको कौन कौन से अलाउंस से कितना परसेंट मिलता है। ठीक है, तो काफ़ी सारे अलाउंसेस पर्क्स दिए जाते हैं जो आपकी इन हैंड सैलरी होती है उसके साथ। ओके, तो बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। जिन लोगों ने भी बीएससी nursing कोर्स किया हुआ है या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी nursing किया हुआ है वो सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आप रजिस्टर्ड होने चाहिए as nurses and midwife in state या फिर इंडियन nursing काउंसिल, और जो भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी है आपका जहाँ से भी आपने बीएससी nursing किया हुआ है वो भी इंडियन nursing काउंसिल से रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए। ओके, तो ये आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। इसके साथ साथ यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। दो साल का एटलीस्ट वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए in minimum 50 bedded hospital. ये जो वर्क एक्सपीरियंस है इसके लिए भी एक डेट दी गई है, कट ऑफ डेट, जिसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे चेक किया जाता है, उसके बाद आपको वेरिफिकेशन मिलता है। तो वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी। सो अपर एज लिमिट यहाँ पे 35 ईयर्स है। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए यहाँ पे आपको इलेवन एट्टी रुपीज़ पे करना होगा और जो भी S C S T category के हैं उनके लिए यहाँ पे एट हंड्रेड एटी फाइव रुपीज़ है। सो अप्लाई करने के लिए लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रही हूँ। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे डायरेक्ट फॉर्म फिल कर पाओगे। ठीक है, लेकिन अगर कोई ये पीडीएफ चेक करना चाहता है तो ये आपको Telegram ग्रुप पे मिल जाएगा। डिटेल में आप आराम से सारी चीज़ें एक बार चेक कर सकते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो आपका एटीन्थ अक्टूबर को स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट रहेगी अप्लाई करने के लिए एटीन्थ नवंबर। सो एटीन्थ नवंबर 4:30 पी एम तक आप फॉर्म फिल कर पाएंगे, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जो कि ऑनलाइन ही करना है। कोई भी फिजिकल प्रोसेस यहाँ पे नहीं है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे वो सब ऑनलाइन ही होगा। आपको कोई भी ईमेल या फिर लाइक पोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सो सारी चीज़ें ऑनलाइन ही होगी, आप पेमेंट भी ऑनलाइन करेंगे। कट ऑफ डेट यहाँ पे दिया गया है for calculating of age and experience eighteen November 2023 के अकॉर्डिंग आपको ये चेक करना है कि आपका वर्क एक्सपीरियंस जो मिनिमम टू इयर्स के लिए है वो कंप्लीट है या नहीं। आपकी एज मैक्सिमम 35 इयर्स जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सो आपको इस डेट के अकॉर्डिंग चेक करना होगा। बाकी जो आपका टेस्ट डिटेल्स है वो लाइक डेट, टाइम, प्लेस, ये सारी चीज़ें आपको इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे ही पता चल जाएगी। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन से कैसे आपको फॉर्म फिल करना, सारा प्रोसेस ऑनलाइन ही रहेगा। फॉर्म आपको ऑनलाइन फिल करने हैं, पेमेंट ऑनलाइन होगा। उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट्स जो आप अपलोड करेंगे उसका साइज़ एंड फॉर्मेट क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे गिवन है। एंड इसके बाद इसको एक बार आप अपने पर्सनल लेवल पे चेक कर लीजिएगा। सारे कैटेगरी के कैंडिडेट्स यहाँ पे जो भी अप्लाई करेंगे, एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जाएगा as per government rule. So ये सारी चीज़ें हैं। और अगर आपको कोई डाउट है इस वैकेंसी रिलेटेड आप हमें कमेंट कर सकते हैं। बहुत जल्द नेक्स्ट और भी जितनी वैकेंसीज आएगी, nursing officer, फार्मेसी एंड जितने भी पैरामेडिकल के वैकेंसीज आती है उन सभी के बारे में हम इस चैनल पर बात करने वाले हैं। अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या पीएसयू में ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं तो उनको यहाँ पे एनओसी अपलोड करना होता है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। तो ये सारी चीज़ें हैं, एक बार आप अपने पर्सनल लेवल पे इस पीडीएफ को रीड कर लीजिएगा। काफ़ी चीज़ें जो कॉमन थी वो मैंने आपको बता दिया है। सो, तब तक आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें। जिस भी फील्ड में आपने ग्रेजुएशन किया है हर फील्ड की वैकेंसी आती रहती है। सो मेडिकल रिलेटेड जितनी भी वैकेंसीज होगी मैं आपको अपडेट करती रहूँगी। सो, एक्सपीरियंस की बात कर रहे थे हम यहाँ पे, जो आपकी nursing काउंसिल रजिस्ट्रेशन है जिस भी डेट में होती है उस डेट के बाद से जितना भी आप हॉस्पिटल में काम करते हैं वही वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे काउंट होगा। तो जब आपकी nursing काउंसिल रजिस्ट्रेशन हो जाता है किसी भी स्टेट से, उस डेट के बाद से आपको ये चेक कर लेना है कि आपका कम से कम दो साल का हो, और कोई भी एक्सपीरियंस अगर आपका nursing काउंसिल रजिस्ट्रेशन के पहले का है तो वो यहाँ पे काउंट नहीं किया जाएगा, वो यहाँ पे कंसिडर नहीं होगा। और कोई डाउट के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपकी इन्फॉर्मेशन में कोई भी लेटेस्ट वैकेंसी आई हुई है जिसके बारे में आप और भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो वो भी आप हमें बता सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and take care.